बहनों द्वारा अपनी भाइयों की कलाई में बांधी गई इस rakhi के प्रभाव से भाइयों की हर संकटों से निश्चय ही रक्षा होती है, उन्हें देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। विभिन्न युगों, कालखंडों में भी इस पर्व के मनाए जाने के बारे में पता चलता है। रक्षाबंधन का महत्व। टाइम्स। शास्त्रों में रक्षाबंधन के संदर्भ में मृत्यु के देवता भगवान यम और उनकी बहन यमुना का एक प्रसंग मिलता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार यमराज और यमुना जी भगवान सूर्य देव की संतान है। यमुना जी बहन के रूप में अपने भाई यम से स्नेह पाना चाहती थी। टाइम्स कहते हैं, इसीलिए यमुना जी ने एक बार यमराज की कलाई पर धागा बांधा था। भगवान यम यमुना की इस बात से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने यमुना की रक्षा का वचन देने के साथ ही यमुना को अमरता का वरदान भी दे दिया। टाइम्स यमराज जी ने अपनी बहन यमुना को यह भी वचन दिया कि जो भी बहन सावन की पूर्णिमा के दिन अपने भाई को शुभ मुहूर्त में rakhi बटा रक्षा सूत्र बांधेगी और भाई अपनी बहन की मदद के लिए वचन देगा, उसका कल्याण होगा, वह उसे लंबी आयु का वरदान देंगे, उससे अकाल मृत्यु दूर रहेगी। टाइम्स इसीलिए मान्यता है कि जो भी बहन रक्षाबंधन के दिन अपने भाई को प्रेम पूर्वक rakhi बांधती है, उसकी सभी आपदाओं से रक्षा होती है। टाइम्स विष्णु पुराण के एक और प्रसंग में कहा गया है कि श्रावण की पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु ने हयग्रीव के रूप में अवतार लेकर समस्त वेदों को ब्रह्मा जी के लिए फिर से प्राप्त किया था। शास्त्रों में हयग्रीव को विद्या और बुद्धि का प्रतीक माना जाता है। टाइम्स रक्षाबंधन रक्षाबंधन के बारे में हिंदुओं के प्रमुख ग्रंथ महाभारत में भी उल्लेख है। महाभारत के युद्ध से पहले कौरवों की बड़ी सेना देखकर जब धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान कृष्ण से पूछा कि मैं कौरवों की विशाल सेना पर कैसे विजय प्राप्त कर सकता हूँ, सभी संकटों को कैसे पार कर सकता हूँ, तब भगवान कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर को उनकी तथा उनकी सेना की रक्षा, युद्ध में विजय के लिए रक्षाबंधन का पर्व मनाने की सलाह दी। टाइम्स भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि rakhi के इस रेशमी धागे, इस रक्षा सूत्र में वह शक्ति है जिससे आपकी सेना विजयी होती तथा आप लोगों की सभी आपत्तियों से रक्षा होगी। महाभारत में द्रौपदी द्वारा भगवान कृष्ण को rakhi बांधने के भी कई उल्लेख मिलते हैं। टाइम्स महाभारत में ही रक्षाबंधन से संबंधित कृष्ण और द्रौपदी की एक कथा के अनुसार जब भगवान श्री कृष्ण ने सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया, तब उनकी तर्जनी में चोट आ गई और खून बहने लगा। टाइम्स यह देखकर द्रौपदी ने उसी समय बिना समय गवाए अपनी साड़ी को फाड़कर श्री कृष्ण जी की उंगली पर पट्टी बांध दी।
वह श्रावण मास की पूर्णिमा का ही दिन था। द्रौपदी के इसी स्नेह को देखकर वासुदेव ने द्रौपदी को उसकी रक्षा का वचन दिया। टाइम्स। और यह सर्वविदित है कि श्री कृष्ण जी ने द्रौपदी के इस उपकार का बदला बाद में भरी सभा में दुःशासन द्वारा द्रौपदी के चीरहरण के समय उनकी साड़ी को बढ़ाकर चुकाया और महाभारत के युद्ध में भी पांडवों का ही साथ दिया। मान्यता है कि एक दूसरे की रक्षा और सहयोग की भावना यहीं से रक्षाबंधन के पर्व में प्रारंभ हुई थी। टाइम्स। कालांतर में यूनान के मकदूनिया के शासक बादशाह फिलिप का बेटा सिकंदर यूनान से विश्व विजय के लिए चला और भारत आ पहुंचा। वहां पर चेनाब नदी के क्षेत्रों में राजा पुरु का शासन था, जो बहुत ही महान योद्धा था। टाइम्स। एक प्रसंगानुसार सिकंदर की पत्नी ने राजा पुरु की वीरता और विशाल सेना के बारे में सुनकर अपने पति की रक्षा के लिए राजा पुरु को rakhi बांधकर उन्हें अपना मुंहबोला भाई बनाया और उनसे युद्ध के समय सिकंदर को न मारने का वचन ले लिया। इतिहासकार कहते हैं कि युद्ध के दौरान बहन को दिए हुए वचन के सम्मान और अपने हाथ में बंधी rakhi के कारण वीर राजा पुरु ने सिकंदर को जीवनदान दे दिया था। टाइम्स। मध्यकाल में रक्षाबंधन रक्षाबंधन का पर्व उत्तर भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाने लगा। इस रेशमी धागे बटा रक्षा सूत्र के प्रति धारणा इतनी बलवती थी कि कहते हैं कि जब भी वीर लड़ाई पर जाते थे तब महिलाएं हाथ में रेशमी धागा बांधकर उनके माथे पर कुमकुम का तिलक लगाती थी। उन्हें विश्वास था कि यह धागा बटा रक्षा सूत्र उनके वीरों को विजय दिलवाकर उन्हें सकुशल वापस ले आएगा।